जीतने वालों को मेरा सलाम। जैसा कि मैं हर रोज़ कहा करता हूँ, जीतेगा वही जो विश्वास करेगा। नमस्कार, जय हिंद। स्वागत करता हूँ आप तमाम साथियों का Kavi_Aadi_Ganesh यूट्यूब चैनल के ऊपर, और मैं हूँ आपका दोस्त Kavi_Aadi_Ganesh। साथियों, कल की कक्षा में हमने बात करी थी हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास के पहले पार्ट की, यानी कि भाग एक। कल पहली क्लास थी। आज दूसरी कक्षा के अंदर भी हम हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास की जो अन्य महत्वपूर्ण बातें हैं, अन्य जो बातें हैं, उनको हम देखेंगे। इस वीडियो के अंदर हिंदी भाषा का उद्भव एवं विकास कंप्लीट हो जाएगा और नेक्स्ट क्लास के अंदर हम क्या करेंगे, हिंदी एवं उसकी जो बोलियां हैं, हिंदी एवं उसकी जो बोलियां वगैरह है, उनकी हम चर्चा करेंगे। तो आप जैसे जैसे मैं लिखवाऊँ वैसे वैसे नोट डाउन करते चलना। ये दूसरा पार्ट हो जाएगा हिंदी भाषा एवं उद्भव विकास वाला इस सेशन के अंदर। चलिए कुछ और बातें देखें हम। कल हमने बात की थी कि वैदिक संस्कृत, यानी कि संस्कृत संस्कृत को दो भागों में बांट सकते हैं हम, वैदिक और लौकिक। फिर लौकिक आगे पाली भाषा में परिवर्तित होती है, फिर प्राकृत के अंदर आता है, फिर अपभ्रंश वाला मामला आता है और फिर अवहट्ट आता है, या यूं कहें कि खड़ी बोली हिंदी या आधुनिक आर्य भाषा की तरफ है जो हम पहुंचते हैं। यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर पहुँचते पहुँचते एक अपने रचनाकार हुए हैं, एक विद्वान हुए हैं, नाम क्या है, एरो लगाकर लिखिए, कल जो नोट्स बनाए थे उन्हीं के अंदर, धीरेन्द्र वर्मा, डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा, डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा। वर्मा जी क्या कहते हैं, जो हम पहुंचे थे कहाँ पर, आधुनिक आर्य भाषा के अंदर या खड़ी बोली के अंदर हिंदी तक जो पहुंचे थे, वर्मा साहब कहते हैं कि आधुनिक जो आर्य भाषा है, आधुनिक आर्य भाषा जिसका हमने काल क्या दिया था, एक हजार ईस्वी से अब तक, आधुनिक आर्य भाषा एक हजार ईस्वी से अब तक का जो मामला चल रहा है, आधुनिक जो आर्य भाषा थी इसको इन्होंने तीन भागों में बांटा। आधुनिक आर्य भाषा को इन्होंने कितने भागों में बांटा, तीन भागों में बांटा। तीन भाग कौन से? पहला भाग था प्राचीन काल। वर्मा साहब कहते हैं कि आधुनिक जो आर्य भाषा थी, जो खड़ी बोली जो प्रारंभ में बोली जाने लगी, ये प्राचीन काल का, इसको मैं एक हज़ार ईस्वी से इसको मैं डिवाइड करता हूँ पंद्रह सौ ईस्वी तक, पंद्रह सौ ईस्वी तक ये वर्मा साहब विभाजन कर रहे हैं। फिर इन्होंने दूसरा कहा कि मैं इसको मध्यकाल में भी बांटता हूँ, आधुनिक आर्य भाषा को इन्होंने तीन भागों में बांटा, प्राचीन काल, दूसरा मध्यकाल का। मध्यकाल की जो समय सीमा है वो मैं करता हूँ तय 1500 ईस्वी टू 1800 ईस्वी का, ठीक है। अब मैं कहा तीसरा और भाग करता हूँ इसका, क्या प्राचीन काल हो गया, मध्यकाल हो गया, और कहा मैं इसको आधुनिक जो आर्य भाषा है इसका मैं तीसरा जो डिवाइडेशन करता हूँ वो आधुनिक काल करता हूँ, और इसकी समय सीमा कहा मैं निर्धारण करता हूँ कि 1800 ईस्वी से अब तक जो बोली जा रही है वो आधुनिक काल के अंदर मैं जो शामिल करूँगा। तो धीरेन्द्र वर्मा साहब ने पहले वैदिक संस्कृत हुई, लौकिक संस्कृत हुई, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश जहाँ तक पहुँचे, अपभ्रंश के बाद में जो आधुनिक आर्य भाषा खड़ी बोली जो प्रारंभ में बोली जाने लगी, उसको वर्मा साहब ने कहा मैं इसको भी तीन भागों में बांटता हूँ, और तीन भागों में कैसे क्या है इस जो आर्य भाषा थी उसका कैसे कैसे विकास होकर आज वर्तमान स्वरूप में जो हम पहुँचे उसका भी मैं डिवाइडेशन करूंगा। तो इन्होंने प्राचीन काल नाम दिया, मध्यकाल नाम दिया और आधुनिक काल नाम दिया। प्राचीन काल को इन्होंने 1000 से 1500 ईस्वी तक बांटा, फिर 1500 ईस्वी मध्यकाल को 1500 से 1800 तक और 1800 से अब तक, ये विभाजन है जो वर्मा साहब ने किया। प्राचीन हिंदी में कौन से क्या ग्रंथ लिखे गए, क्या कहा गया, फिर मध्यकाल में क्या हुआ और आधुनिक काल में क्या हुआ, कौन सी रचनाएं प्रमुख रूप से हैं जो रही, उनको मैं थोड़ा सा आपको लिखवा देता हूँ, थोड़ा सा बता देता हूँ, ताकि आपके हिंदी भाषा का उद्भव और विकास आज तक जो पहुँचोगे, आज तक अभी जो वर्तमान स्वरूप में जो हिंदी है वहाँ तक पहुँचते पहुँचते कुछ चीज़ें समझ में आ जाएगी। वही चीज़ें करवाएंगे जो परीक्षा के अंदर पूछ जा सकती है, हालांकि डिटेल तो बहुत सारी हो सकती है यूँ तो। चलिए मिटा दो इनको, अगर नहीं लिखा तो फिर वीडियो पीछे करके रोक के आप वापस लिख लेना ये सारी चीज़ें। पहला इन्होंने बांटा क्या, प्राचीन काल किया इन्होंने, प्राचीन काल या प्राचीन हिंदी काल कह सकते हैं। जो प्राचीन काल इन्होंने नाम दिया प्राचीन काल। अब प्राचीन काल यानी शुरुआत का ही दौर था, आधुनिक जो आर्य भाषा थी प्रारंभ का ही काल था। और प्रारंभ के इस, इस काल को क्या है, अवहट्ट काल के नाम से जो पुकारा जाने लगा प्रारंभ के काल को, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि अपभ्रंश के बाद में अवहट्ट आई और फिर है जो हिंदी आई। कल वीडियो में मैंने बताया था कि संस्कृत, पाली, प्राकृत, अपभ्रंश, फिर अवहट्ट और फिर हिंदी। तो जो प्राचीन काल, वर्मा साहब ने कहा जो प्राचीन काल है ना वो ही क्या है, अवहट्ट है एक तरीके से। तो प्राचीन काल के अंदर ही जो भाषा बोली जाने लगी थी उसको अवहट्ट काल नाम से जो पुकारा जाने लगा, प्राचीन काल या फिर अवहट्ट काल है जो हम कह सकते हैं। और इस दौरान कौन-कौन सी रचनाएं हुई जो अवहट्ट भाषा के नाम से जानी लगी कि इन रचनाओं के अंदर अवहट्ट का प्रयोग है जो हुआ है। कल दो रचनाएं मैंने बताई थी, एक तो मैंने बताई थी विद्यापति की, विद्यापति जो मैथिल कोकिल के नाम से प्रसिद्ध है। एक तो इनकी बताई थी मैंने कीर्ति लता, कीर्ति लता, और दूसरी बताई थी कीर्ति पताका। कीर्ति लता और कीर्ति पताका, ये दोनों रचनाएं किसमें? अवहट्ट के अंदर, या कहें किस काल में? प्राचीन काल में, या अवहट्ट काल में। किसके अकॉर्डिंग? धीरेन्द्र वर्मा साहब के अकॉर्डिंग। इस काल में और कुछ रचनाएं भी हुई जो कि वो भी अवहट्ट के अंदर ही हुई साहब, जैसे कि दामोदर पंडित, दामोदर पंडित की उक्ति व्यक्ति प्रकरण, यहां मैं लिख देता हूं उक्ति व्यक्ति प्रकरण। उक्ति व्यक्ति प्रकरण किसकी? दामोदर साहब की। इसके अतिरिक्त एक रचना और लिख लीजिए आप, जो वर्ण रत्नाकर ना रचना है, वर्ण रत्नाकर ज्योतिरीश्वर ठाकुर, ज्योतिरीश्वर ठाकुर साहब की। क्योंकि हम रचनाओं के साथ साथ में चलेंगे कि जैसे जैसे हिंदी का विकास हुआ वैसे वैसे रचनाएं भी जिन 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 रचनाओं का रचनाओं को जिस भाषा में लिखा गया वैसे वैसे रचनाओं को पढ़ते चलेंगे तभी पता चलेगा कि हाँ इन रचनाओं में इस भाषा का प्रयोग हुआ, इन रचनाओं में इस भाषा का प्रयोग किया, तो मतलब हिंदी का विकास है जो आगे कैसे कैसे बढ़ा। तो वर्ण रत्नाकर ज्योतिरीश्वर ठाकुर। एक संदेश रासक भी मिलती है अब्दुल रहमान साहब की, संदेश रासक भी अब्दुल रहमान साहब की, ये भी लिख लो, संदेश रासक किसकी? अब्दुल रहमान। तो ये सारी की सारी रचनाएं किसमें आई? अवहट्ट भाषा के अंदर है जो देखने को मिलती है हमें। अब ये सवाल कई बार पूछा जाता है, लिख लिया यहां तक? नहीं लिखा तो वीडियो पॉज करके लिख लेना आप। ये सवाल कई बार पूछा जाता है जो अवहट्ट है, अवहट्ट के विषय में दो तीन रचनाकारों, दो तीन विद्वानों ने दो तीन बातें कही है, वो बार बार पूछी जाती है। क्या लिखिए, अवहट्ट को, अवहट्ट को, अवहट्ट को प्राचीन हिंदी, अवहट्ट को प्राचीन हिंदी, परवर्त प्रवर्ती अपभ्रंश मतलब बाद की, प्राचीन हिंदी, प्रवर्ती अपभ्रंश, या फिर प्रारंभिक हिंदी, या फिर प्रारंभिक हिंदी, प्रारंभिक हिंदी, इन नामों से भी जाना जाता है, इन नामों से भी, नामों से भी जाना जाता है। ठीक है बात यहाँ तक। जिसे हम, जिसे हम क्या अवहट्ट कहते हैं, उस अवहट्ट को प्राचीन हिंदी के नाम से, परवर्ती अपभ्रंश के नाम से, प्रारंभिक हिंदी के नाम से, इन उपनामों से भी है जो जाना जाता है। और किन किन विद्वानों ने ये नाम दिए हैं, ये सवाल है जो कई बार पूछा जाता है साहब। अब देखते हैं यहाँ पर किस किस ने क्या क्या कहा है। चंद्रधर शर्मा गुलेरी ने इसे पुरानी हिंदी कहा है। चंद्रधर शर्मा ने इसे पुरानी, चंद्रधर शर्मा जो गुलेरी महोदय, <coughs> इन्होंने इसे पुरानी हिंदी कहा है। लिखिए यहाँ पर, चंद्रधर, चंद्रधर शर्मा ने इसे क्या कहा है? पुरानी हिंदी। यह सवाल बहुत बार पूछा गया है। चंद्रधर शर्मा ने इसे पुरानी हिंदी कहा है। अगर मेरा यह प्रयास आपको अच्छा लगता है और मेरा ये अध्यापन कौशल आपको अच्छा लगता है और आपको लगता है कि नहीं वाकई गुरुजी अच्छा करवा रहे हैं और हमारे लिए बहुत उपयोगी साबित होगा, तो वीडियो को लाइक कर दें, आप शेयर कर दें। पहली बार देखने वाले तमाम साथी चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन क्लिक कर लें। डिस्क्रिप्शन में अपने एप्लीकेशन का लिंक भी मिल जाएगा आपको, Navsrijan Classes नाम से अपना एप्लीकेशन है। टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। एप्लीकेशन को आप जो इंस्टॉल कर लीजिए प्ले स्टोर से Navsrijan Classes को, वहाँ पर टेस्ट सीरीज वगैरह और फुल कोर्स भी जल्दी देखने को मिलेगा कंप्लीट वहाँ पर, साथ में टेस्ट सीरीज भी फ्री मिलेगी। चंद्रधर शर्मा ने इसे पुरानी हिंदी कहा है। ठीक है गुरुजी, समझ में आ गई। विद्यापति ने, ये भी कई बार आता है, विद्यापति ने, विद्यापति ने इसे, जैसे भी कल भी मैंने पंक्तियां बोलकर बताई थी, कौन सी कि देसिल बहना सब जन मीठा ते तैसन जपहो अवहट्टा। तो अवहट्ट के लिए देसिल बहना का प्रयोग किया कि ये मीठी, थोड़ी सी मीठी भाषा है। विद्यापति ने इसे क्या कहा है? देसिल, देसिल बैना या फिर देसिल बैना या फिर बनिया, ठीक है, कहीं जगह बैना या फिर कहीं जगह बनिया मिलता है, ये कहकर पुकारा है विद्यापति ने इसे, ठीक है। तो गुलेरी पुरानी हिंदी, विद्यापति ने बैना। आगे देखते हैं, मिटा दो इनको। आगे हम देखें यहाँ पर, आगे हम देखें यहाँ पर तो जो शुक्ल है, शुक्ल महोदय ने क्या कहा? रामचंद्र शुक्ल ने इसे प्राकृताभास कहकर पुकारा है। रामचंद्र शुक्ल ने, रामचंद्र शुक्ल ने क्या कहा है इसे? प्राकृताभास। रामचंद्र शुक्ल ने इसे प्राकृताभास कहकर है जो पुकारा है, ये आगे कहकर पुकारा, आप लिख लेना। इसके अतिरिक्त मैं बात करूं इसको जो अपभ्रंश या अवहट है, इससे जो प्रभावित हिंदी है, इसको हिंदी का आदिकाल या शिशुकाल भी है जो कहा जाता है। तो ये तो मामला हो गया अपने प्राचीन काल का, प्राचीन हिंदी काल का या प्राचीन काल का। अब हम आते हैं क्या, मध्यकाल की तरफ आए। मध्यकाल की तरफ आए तो <coughs> मध्यकाल की तरफ आते हैं तो मध्यकाल जो 1500 से 1800 ईस्वी है, मध्यकाल यहाँ पर थोड़ी सी ध्यान में रखने वाली बात है, ज़्यादा विशेष उतना कुछ नहीं है। मध्यकाल का हमें समय क्या निर्धारित किया था? 1500 से 1500 ईस्वी से 1800 ईस्वी। यहाँ पर क्या है मामला, यहाँ तक आते आते भाषा के तीन रूप सामने है जो आते हैं अपने। मध्यकाल में आते आते भाषा के तीन रूप अपने सामने आते हैं। पहला रूप हमें देखने को मिलता है अवधी, अवधी भाषा। दूसरा रूप हमें देखने को मिलता है ब्रज, ब्रज भाषा। और तीसरा आ जाता है फिर खड़ी बोली आ जाता है पूरा का पूरा, खड़ी, खड़ी बोली। नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम जो बोलियां हैं, उपभाषाएं, उनका डिटेल से करेंगे सारा का। अभी ये उद्भव और विकास है, इसको हम थोड़ा सा निपटा देते हैं। खड़ी बोली यहाँ तक आ जाता है। और ब्रज भाषा में तो आपको पता है कई सारे जो कृष्ण भक्त थे, कृष्ण भक्तों ने ज़्यादातर रचनाएं हैं जो ब्रज भाषा में की है। आगे चलकर हम बात करें रीतिकाल में जो ब्रज भाषा में करने वाले थे, केशवदास हो गया, देव हो गया, पद्माकर हो गया, बिहारी हो गया, इन सब ने इस भाषा में जो काव्य लिखा था। अवधि की हम बात करें, अवधि भाषा की, देखिए ब्रज के अंदर तो <coughs> माफ़ करें, ब्रज के अंदर लिखने वाले तो क्या हो गए, कृष्ण भक्त जितने भी कवि थे वो आ गए। अवधि के अंदर हम बात करें, अवधि में राम काव्य वाला था ज़्यादातर मामला, लेकिन अवधि में हम बात करें जो सूफी काव्य धारा भी इसके अंदर देखने को मिली। कुतुबन हो गया, उस्मान हो गए, जायसी हो गया, आलम हो गया, शेख हो गया, तुलसीदास जी हो गए, और इनकी प्रमुख रचनाओं का आपको पता ही है। तुलसीदास जी की रामचरितमानस बहुत प्रसिद्ध है, पंद्रह सौ चौहत्तर जिसका समय है। नूर मोहम्मद साहब की इंद्रावती है जिसका समय सत्रह सौ चौवालीस ईस्वी है। जायसी की पद्मावत है। ये यहाँ पर आ जाता है मध्यकाल का सिलसिला। यहाँ पर क्या आ जाता है, लिखन, अगर लिखना चाहें तो चलो मैं लिखवा देता हूँ आपको। अवधि भाषा वाला लिख लीजिए। अवधि भाषा के अंदर यहाँ पर लिख लीजिए आप कुछ कुछ रचनाएं डेमो के उदाहरण के तौर पर। जायसी, पद्मावत, तुलसीदास, तुलसीदास, रामचरित मानस। यानी कि मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि जो प्राचीन काल के अंदर जो अवहट्ट थी, जिसमें जो रचनाएं हुई, धीरे धीरे जो मध्यकाल में हम आए तो उस, उस भाषा में परिवर्तन हमें देखने को मिला और विकसित होते दिखी। तो मध्यकाल में आते आते एक रूप अवधि का आने लगा, एक ब्रज का आने लगा, एक फिर खड़ी बोली। ये तीन रूप है जो देखने को यहाँ पर हमें मिलने लगे। उस्मान की चित्रावली हो गई, मंझन साहब की मधुमालती, कुतुबन की मृगावती, ये ये सारी की सारी अवधि में देखने को हमें मिलती है, यानी कि मध्यकाल के अंदर। ठीक है, आगे हम बात करें तीसरी जो खड़ी बोली है, खड़ी बोली में भी कई रचनाएं, जो खड़ी बोली का प्रारंभिक दौर था इसमें कबीर साहब का मिलता है हमें, नानक मिलता है, जिनकी गंग कवि की चंद छंद वर्णन की महिमा यहाँ से मिलता है। प्राणनाथ की कुलजम स्वरूप इसके अंदर खड़ी बोली देखने को मिलती है। जो आलम साहब का सुदामा चरित यहाँ देखने को मिलता है। राम प्रसाद निरंजनी की जो भाषा योग वशिष्ठ है, यहाँ पर खड़ी बोली का प्रयोग हमें देखने को मिलता है। अब देखिए साहब, ये हो गया खड़ी बोली तक का मामला। आगे हम देखें मध्यकाल निपट जाता है इस प्रकार से। डिटेल से इतना ही पूछा जाएगा यहाँ पर, तो ज़्यादा से ज़्यादा धीरेन्द्र वर्मा के तीन जो, ये तो मैं सारी चीज़ें आपको समझाने के लिए आगे थोड़ा सा बेस बनाने के लिए बता रहा हूँ जानकारी के लिए। बाकी अगर पूछा जाए धीरेन्द्र वर्मा ने आर्य भाषा को कितने भागों में विभक्त किया, तीन भागों में, प्राचीन, मध्य और आधुनिक। <coughs> हम आधुनिक काल की तरफ आते हैं। अगर आधुनिक काल में हम आए उन्होंने जो विभाजन किया वर्मा साहब ने, आधुनिक काल में अगर आए हम तो यहाँ पर क्या आता है आधुनिक काल में आपको पता है, सबसे पहले क्या आता है, भारतेंदु युग आता है। आधुनिक काल के हम बात करें जो खड़ी बोली वाला सबसे ज़्यादा विकास होता है, ये बात लिख लीजिए यहाँ पर, खड़ी बोली का सबसे ज़्यादा विकास कब हुआ? आधुनिक काल में। खड़ी बोली का सबसे ज़्यादा विकास, खड़ी बोली का सबसे ज़्यादा विकास कब हुआ? आधुनिक काल में। काल दे दिए तो आपको ध्यान रखना आधुनिक काल में हुआ। आधुनिक काल का आपको पता है भारतेंदु युग आता है और द्विवेदी युग आता है, छायावादी युग आता है, छायावादोत्तर युग आता है, प्रगतिवादी सारे के सारे ये साठोत्तरी कविता आती है बाद में। तो आधुनिक काल के अंदर इन इन कालों के अंदर भी हिंदी का है जो धीरे धीरे विकास होने लगा। जैसे कि मैं सबसे पहले भारतेंदु युग की बात कर लेता हूँ यहाँ पर। तो भारतेंदु युग के अंदर इसको आधुनिक काल जैसे प्रारंभ होता है तो भारतेंदु काल से भारतेंदु युग के अंदर हिंदी ऐसा कहा जाता है कि नई चाल में ढली थी। भारतेंदु युग से थोड़ा सा हम पहले आते हैं भारतेंदु पूर्व युग में, तो चार विद्वानों का आपने नाम सुना होगा जिन्होंने हिंदी में, हिंदी के विकास में, हिंदी खड़ी बोली के विकास में बहुत महत्वपूर्ण योगदान दिया। ये बात लिख लीजिए आप आधुनिक काल में। हिंदी खड़ी बोली के, हिंदी खड़ी बोली, ये बात लिखने लायक है क्योंकि यहाँ सवाल कई बार पूछा गया है। हिंदी खड़ी बोली के विकास में, विकास में योगदान देने वाले, योगदान देने वाले चार विद्वान, ठीक है, मुख्य रूप से ये चार विद्वानों का नाम है जो आता है भारतेंदु पूर्व युग में। देखिए कई बातें मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ तो लिखना चाहें तो उनको भी नोट कर लेना, नहीं लिखना चाहे तो वो केवल ध्यान में रख लीजिए, बाकी जो मैं लिखूँ वही चीज़ आप लिख लीजिएगा। चार विद्वान कौन कौन से रहे थे भारतेंदु पूर्व, भारतेंदु युग आने से पूर्व और आधुनिक काल प्रारंभ होने जब हुआ वहां तक चार विद्वान आते हैं। पहला नाम आता है यहाँ पर, पहला नाम आ जाता है किसका? सदा सुखलाल नियाज का। सदा सुखलाल नियाज तखल्लुस, सदा सुखलाल नियाज साहब का यहाँ पर नाम आता है। इनकी रचना है क्या? सुख सागर।
सुख सागर। तो सदा सुखलाल, सुखलाल साहब की क्या है? सुख सागर है। देखिए दूसरा नाम आता है इंशाअल्लाह खां का। दूसरा नाम किसका आता है? इंशा अल्लाह खां, इंशाअल्लाह खां का। इनकी रचना है रानी केतकी की कहानी, रानी केतकी की कहानी, रानी केतकी की कहानी, इंशाअल्लाह खां, रानी केतकी की कहानी। <coughs> ये कोर्ट वाले में कई बार पूछा जाता है। इन चारों के नाम लिख देते हैं, सदा सुखलाल का, इंशाअल्लाह खां का, मुंशी लल्लू लाल का, सदल मिश्र का, चारों की रचनाएं सामने जो उल्टा पुल्टा लिख देते हैं, तो ये सवाल बहुत बार पूछा जाता है। तीसरे जो रचनाकार आते हैं जिन्होंने हिंदी खड़ी बोली के विकास में महत्वपूर्ण योगदान दिया, वो आते हैं सदल मिश्र, सदल मिश्र। इनकी रचना कौन सी है? इनकी रचना है नासिकेतोपाख्यान, नासिकेतोपाख्यान, ये इनकी रचना है सदल मिश्र साहब की। और चौथा जो नाम आता है यहाँ पर लिख देता हूँ मैं, चौथा जो नाम आता है, चौथा नाम आता है अपने लल्लू लाल साहब का, लल्लू लाल जी का, लल्लू लाल का। तो इनकी रचना आती है लल्लू लाल जी की प्रेम सागर। जो प्रेम में पड़ जाता है वो क्या हो जाता है? लल्लू हो जाता है साहब। याद करने के दृष्टिकोण से मैं बता रहा हूँ आपको। तो ये चार जो रचनाकार हैं कौन कौन से? सदा सुखलाल नियाज जिनकी सुख सागर है, इंशाअल्लाह खां जिनकी रानी केतकी की कहानी है, सदल मिश्र साहब की नासिकेतोपाख्यान है, और लल्लू लाल साहब की क्या है? प्रेम सागर है। ये रचनाएं और ये रचनाकार है जो बहुत प्रसिद्ध है। बाद में भारतेंदु युग आता है जिसके अंदर कहा जाता है कि हिंदी एक नई चाल में ढली साहब। फिर द्विवेदी युग आ जाता है। द्विवेदी युग के अंदर तो खड़ी बोली हिंदी का बहुत ज़बरदस्त विकास हुआ। द्विवेदी सरस्वती पत्रिका के माध्यम से आपको देखने को मिला। छायावादी युग, फिर ये खड़ी बोली हिंदी का स्वर्ण युग माना जाता है। ये भी नोट कर लेना बात, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ये अगर लिख लिए तो क्या, छायावादी युग जो है हिंदी खड़ी बोली का स्वर्ण युग माना जाता है। लिख लीजिए आप, छायावादी युग खड़ी बोली हिंदी का स्वर्ण युग माना जाता है। छायावाद के अंदर आपको पता है पंत थे, निराला थे, प्रसाद थे, महादेव वर्मा थे, ये बिल्कुल तगड़े पिलर थे छायावादी युग के। फिर छायावाद के बाद में तो इस प्रकार से है जो मामला चलता है अपना <coughs> हिंदी भाषा के उद्भव और विकास का। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छे से समझ आ गया होगा।
अब इसके बाद में अगली जो अपनी क्लास होगी, आज की क्लास यहीं फिनिश करते हैं। अगली जो अपनी क्लास होगी वो होगी क्या, हिंदी भाषा की जो क्या है, हिंदी एवं उसकी बोलियों का सामान्य परिचय। नेक्स्ट क्लास कौन सी होगी? नेक्स्ट क्लास होगी हिंदी एवं उसकी बोलियों का सामान्य परिचय, और इस क्लास के अंदर इसको हम कंप्लीट कर लेंगे, सामान्य परिचय। तो कैसा क्या लगा वो आप कमेंट करके ज़रूर बताते रहना। वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें आप हमेशा। डिस्क्रिप्शन में आपको क्या मिल जाएगा, अपनी ऐप का लिंक मिल जाएगा, अपनी ऐप का लिंक मिल जाएगा एप्लीकेशन का, जिसका क्या नाम है, Navsrijan Classes, Navsrijan Classes. तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एप्लीकेशन को इंस्टॉल कीजिए, वहाँ पर फ्री टेस्ट भी मैं डालता रहता हूँ, वो दीजिए, और व्यवस्थित रूप से वहाँ पर कोर्स भी मिलेगा आपको, और शेड्यूल टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, और मार्केट में, बाज़ार में जितना प्राइस है क्लासेज का, उससे बहुत कम शुल्क के अंदर आपको बिल्कुल तगड़े से बेहतरीन कंटेंट के साथ, जिस प्रकार से अभी मैं पढ़ा रहा हूँ इसी प्रकार से आपको मैं सारा पाठ्यक्रम है जो वहाँ पर भी पढ़ाऊँगा, और न्यूनतम शुल्क है जो लिया जाएगा। अभी आप यूट्यूब पर काफ़ी चीज़ें आपको फ्री मिलेगी, यहीं यूट्यूब पर नियमित रूप से जुड़े रहें, जोड़ते रहें। जय हिंद, फिर मिलता हूँ।